हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? होप बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, Cooking Dil Se में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी, एकदम खा के मज़ा आ जाएगा। बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत झटपट बन जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता इसको बनाने में और सभी को पसंद आता है, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और बहुत ही क्रिस्पी करारा सा बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। और इसे बनाने में आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए और कैसे-कैसे बनाना है तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है कोई इस तरह से बड़ा बर्तन ले लीजिए और उसमें तीन medium size के प्याज डाल लीजिए और उसे इस तरह से बारीक काट लीजिएगा, यार बहुत मोटे-मोटे नहीं काटने हैं। और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और तीन से चार लहसुन की कलियाँ ले लीजिए और एक इंच का अदरक थोड़ा सा एकदम बारीक इस तरह से कद्दूकस कर लीजिएगा ताकि मुंह में उस तरह से समझ ना आए, नहीं तो बच्चे नहीं खाते। लेना है बारीक कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा सा, और बहुत ही टेस्टी इससे लगता है। और हरा धनिया जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। साथ में ही स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक आप चाहें तो काला नमक और सफ़ेद नमक दोनों यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा हम चौथाई चम्मच इसमें डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, इससे टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ में थोड़ा सा आपको आधी छोटी चम्मच डालना है ajawain क्रश करके, और ये पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और थोड़ा सा आपको आधी छोटी चम्मच आपको डालना है जीरा पाउडर, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसके अंदर। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल लीजिए, इससे जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आएगा। साथ में आपको डालना है आमचूर पाउडर, आमचूर भी की जगह पे आप डाल सकते हैं इसके अंदर नींबू। और मैं इसमें पनीर ले रही हूँ, 300 ग्राम मैंने पनीर लिया है। तो पहले इसको इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में पनीर को तोड़ लेंगे। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर दीजिए ताकि पनीर और प्याज जो है हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। जो पनीर के बड़े-बड़े टुकड़े हैं उन्हें एकदम छोटा कर लेना है, बढ़िया से मिक्स करना है ताकि जो हम परांठे बनाएंगे उसके अंदर एक जैसा टेस्ट आए। तो देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और हमारी जो ये मिक्सचर है बन के तैयार है। तो अब मैं क्या करती हूँ, जब भी इस तरह से ये मिक्सचर बनाती हूँ तो इस तरह से छोटे-छोटे से लड्डू जैसे इस तरह से गोले बना के रख लेती हूँ ताकि मेरे जितने भी परांठे बनाए सब में मैं इक्वल डाल सकूँ और सब में किसी में कम किसी में ज़्यादा ना हो। तो इस तरह से मैं बना लेती हूँ। अगर आपको इस तरह से बना के डालना है तो इस तरह से कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्पून की सहायता से एक स्पून भर के डाल सकते हैं जितना भी आप पसंद करते हैं परांठों में। तो चलिए मिक्सचर बन के अब तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे बनाने की तैयारी करते हैं। तो मैंने एक गोला आटे का इस तरह से ले लिया है। नॉर्मली जैसे हम आटा गूंदते हैं उस तरह से आटा मैंने गूंदा है। छोटी सी रोटी बना लेनी है तो थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया है मैंने और इसे बेल लेते हैं। एक छोटी सी रोटी के बराबर बेलेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, बस इतना बड़ा करना है कि हम इसके अंदर ईज़िली मिक्सचर को स्टफ़ कर सकें। ईज़िली उठा के बस ऐसे ले लिया और इसके अंदर रख के ऐसे दबा दिया। इस तरह से मैं जैसे मैं घुमा रही हूँ उस तरह से अच्छे से घुमा दीजिए। जो एक्स्ट्रा आटा है आप उसे निकाल सकते हैं, उसी में भी दबा सकते हैं ईज़िली, उस तरह से भी ईजी तरीके से बिल जाता है। प्रेशर के साथ नहीं बेलना है, एकदम हल्के हाथों से बेलना है, धीरे धीरे करके हल्के हाथ से बेलना है और ये फटे नहीं। तो मैंने तो बहुत मिक्सचर डाला है, आप चाहें तो थोड़ा कम डाल सकते हैं। तो मैं ज़्यादा मिक्सचर डालती हूँ क्योंकि मुझे कम मिक्सचर में टेस्ट ही नहीं लगता है, स्वाद नहीं आता। जब क्योंकि हम स्टफ़ करके परांठा बना रहे हैं तो भर के अच्छे से ना बनाए ना तो फिर खाने में मज़ा नहीं आता। तो सबकी अपनी अपनी चॉइस है, जिसको जैसा पसंद हो उस तरह से कर सकता है, ज़्यादा या कम वो अपनी चॉइस पे है। तो बस अच्छे से इस तरह से बेल लेना है। अब क्या करेंगे, हम तवे को गरम कर लेंगे। गरम जब हो जाए तो आप इसके अंदर जो हमने परांठा बनाया है उसे डाल दीजिए। एक से दो मिनट तक जैसे पकाएंगे और फ्लेम को मीडियम रखना है, बहुत तेज़ नहीं रखना है। और इसको पलट देना है, पलट के उस साइड भी अच्छे से पकाना है। अगर हम घी से इसको अच्छे से इस तरह से सेकते हैं तो उसका टेक्सचर एकदम अलग होता है। तो मैं सरसों का तेल भी यूज़ करती हूँ, तो उससे बनाती हूँ तो इसका टेक्सचर एकदम डिफरेंट होता है। तो, तो इससे जो है बहुत अच्छा टेस्ट आता है, टेस्टी बहुत लगता है और इसकी शक्ल भी बिल्कुल अलग होती है। एकदम लाल लाल तक अच्छे से करारा करारा सेक लेना है। जब अच्छे से करारा करारा सिक जाए तो बस ये परांठा जो है एकदम बन के तैयार है खाने के लिए। तो चलिए इसे अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अब इसे मैंने प्लेट में रख लिया है। एक परांठा मैं ऑलरेडी पहले से बना चुकी हूँ, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब इसे हम चटनी, घी या बटर के साथ सर्व करेंगे। आप जो भी पसंद करते हैं वो ले लीजिए, जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है वो ले लीजिए। और चटनी अगर पसंद करते हैं तो चटनी ले लीजिए, दही ले लीजिए। मैंने चटनी के साथ और बटर घी के साथ सर्व किया है। देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है और खाने में तो है ही बहुत ज़्यादा यम्मी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो मेरे नए व्यूवर्स हैं, वीडियो देख रहे हैं, वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे, आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सकें। जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए, आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you for watching. Bye bye.